हालो दोस्तों नमस्कार स्वागत है हमारे लूप टेक्नो सेशन चैनल पर आने का मैं संजय पासी दोस्तों आज हम क्यूएश प्रो मैटल जेक्टर लेकर क्या हैं ग्राउंड पर यह देखिए इसका छोटा सा प्यारों सा पैकट है जो आपके सामने है सीरियल नमबर है आप देख सकते हैं यह देखिए यह बिल्कुल लाइड वेट है मैक्सिमम इसका जो वेट है डेड़ किलो है दोस्तों 1.5 केजी है बिल्कुल इजी टू यूज मसीन है और फुल वाटर पोक मशीन होता है तो यह देखिए इसमें अर्जस्टेबल भी होता है अपने कोडिंग जो है आप इसे जो है घटा बढ़ा सकते हैं जितना चाहें आप फोटा कर सकते हैं इसे यह देखिए आप अपने कोडिंग जो है आप सेट कर सकते हैं यहां से इसे बढ़ा सकते हैं मैं अब मशीन को आउन करता हूं यह देखिए मशीन को मैंने on कर दिया है मशीन जो है फालतू का आवाज नहीं करेगा सबसे पहले हम mode पे जाते हैं mode पे आ गया यह है डिस्क्रमेशन mode है mode आप अपने coding change कर सकते हैं डिस्क्रमेशन mode sense है डिस्क सेंस और उसके बाद all metal motion है all metal static है यह डिस्क्रमेशन mode है तो दोस्तों इसमें काफी सारे mode है आप अपने coding जो है आप चूच कर सकते हैं और इसमें खास बात यह है यह देखिए मैं भी जो है आपको दिखाता हूँ कि इसमें यह multiple frequency की होती है band में जाकर के यह देखिए 20 kilohertz की frequency पर चल रही है आप यहां से यह दिखिए 13 kilohertz की frequency है और 5 kilohertz की frequency है तो आप अपने coding आप जो है चूच कर सकते हैं तो दोस्तों अभी मैं जो है आपको दिखाना चाहूँगा अभी मैं जो है 20 kilohertz की frequency पर चला रहा हूँ और जो मोड है मैं अभी जो है इस मोड को जो आल मेटल मोशन पर चला रहा हूँ देखिए भी हमाल पास कुस मैटल है इसका देखिए जो टार्ट आइडी आ रहा है यह देखिए टार्ट आइडी क्या दिखाता है यह जो है कौपर की आइडी है यह स्टील है और यह है अलमूनियम की आइडी है और यह देखिए दोस्तों हमारे पास यह आइरन का मैटल है आइरन का देखिए यह इनीज 20 30 हाँ तो दोस्तों अब मैं आपको दिखाता हूं जो की डिस्क लेशन मोट का फंक्सन होता है यह है डिस्क लेबल का अब डिस्क लेबल पर देखिए मशीन जो है फाल्तू का अवाज नहीं करेगा जहां पर मैटल मिलेगा वहां पर ही सांड करेगा यह यह श्टील का है इस्टील का सांड देखिए कैसे आ रहा है और इसका सांड दिखिए कैसे आता है और यह देखिए इसका मतलब की जो है कॉपर और ऐलमूनियम का जो है सिग्नल सेम ही आएगा ट्यून वाई जगड़ा पदा करते हैं लेकिन इस्टील का ट्यून अलग आ रहा है और यहां पर जो आईरन है आईरन का देखिए यह आईरन है आईरन का देखिए फटा हुआ ट् कज दोस्तों जैसा कि मैंने आभी आपको जो है इसका all metal का function आपको बता है और इसका डिसकेव razón 일본 का function बता है तो दोस्तों अगर आप मेरे चैनल के फर्स्ट्रब आहा है तो प्लीज डिले Alex channel को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को जरूर दबाईएगा क्योंकि दोस्तों अभी मैं इसका जो है आभी आपको फंक्शन बता रहा था कि अलग-अलग माइचल पर कैसे सिगनल आएगा तो दोस्तों मैं अभी नेस्ट वीडियो में अपने बनाने वाला हूं इस